अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त nariyal ke laddu की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बगैर कंडेंस मिल्क के और बहुत क्विक रेसिपी है, पाँच मिनट में तैयार हो जाती है। सारे इंग्रेडिएंट्स घर में ही मौजूद होंगे, तो इस रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ bell icon को क्लिक करना ना भूलें। इससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और इसको शेयर भी ज़रूर करें।
तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है बटर वन टेबलस्पून। अगर आपके पास बटर ना हो तो आप लोग घी भी ले सकते हैं। तो इसको सबसे पहले हम मेल्ट कर लेंगे, एक पैन में डाल दिया है इसको और लो मीडियम फ्लेम रखिएगा, इसमें हाई फ्लेम की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। अब इसके अंदर हम कोकोनट ऐड कर देंगे। डेसिकेटेड कोकोनट है, दो कप ले लिए मैंने, मेजरिंग कप से मैंने मेजर किया था इसको। और इसको हमने भूनना है अच्छी तरीके से लो मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि नारियल बहुत जल्दी जल जाता है, इस वजह से आपने बहुत धीमी आंच पे इसको भूनना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, जब तक आपने भूनना है। तकरीबन दो से तीन मिनट लगेंगे इसके अंदर। तो देखिए कलर इसका चेंज हो गया, लाइट ब्राउन सा कलर हो गया, बहुत अच्छी सी खुशबू आने लग जाती है इसके अंदर से। और फिर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे दूध। दूध मैंने लिया है आधा कप, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी दूध के साथ ही चीनी ऐड कर देंगे, नॉर्मल घर वाली चीनी हैगी आधा कप, वो ऐड कर देंगे। और इलायची भी ऐड कर देंगे खुशबू के लिए वन फोर टी स्पून के बराबर। इसको मैंने कूट लिया था इलायची को। और इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। और इसको हमें कुक करना है, लो मीडियम फ्लेम पे ही कुक करेंगे। बस इतना पकाएंगे कि चीनी का जो दाना है वो बिल्कुल अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए और ये बहुत अच्छे से सिमट जाए सारा मिक्सचर जो है ना। तो इसको तकरीबन दो मिनट और हमें कुक करना है। तो देखिए बस इसको इसी तरह से पकाते रहना है हमें और मुस्तकिल चमचे चलाते रहें ताकि अच्छे से इसका जो चीनी का दाना है वो मेल्ट हो जाए और ये कहीं से जले भी नहीं। तो देखिए बस ये रेडी हो गया, बस दो मिनट और कुक किया था इसको मैंने। अब इसको मैं चूल्हे पे से उतार लूँगी और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे इसको, लेकिन गरम गरम में ही बनाना है, हल्का नीम गरम होना चाहिए बिल्कुल। अगर ठंडा हो जाएगा तो ये लड्डू जो है इसके तैयार नहीं होंगे। और देखिए बस इसने आप आपने इसको टाइट से लड्डू बना लेने हैं, गोल गोल से बॉल से बना ले बस आप इसके। ये देखिए इस तरह से। और साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं थोड़े बड़े साइज़ के बना रही हूँ। और थोड़ा सा जो खोपरा है वो ड्राई फॉर्म में हमने इस तरह से लगा देना है। तो इस तरह से हम सारे लड्डू तैयार करके रख लेंगे। और बहुत आसान सी रेसिपी है, जल्दी से ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। और Instagram पे एक इसकी पिक्चर शेयर कीजिएगा और मुझे टैग ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए सारे लड्डू हमारे तैयार हो गए हैं, हो गए हैं बहुत ही मज़ेदार से। और इसको आप बना के रख भी सकते हैं, किसी एयर टाइट बॉक्स में रख दें, एक हफ़्ता आराम से चल जाते हैं ये। तो देखिए मैं आपको करीब से दिखाती हूँ कितने मज़ेदार लग रहे हैं और ये बहुत ही आसान रेसिपी है। ये देखिए।
अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ, अंदर का टेक्सचर आपको अंदाज़ा होगा कितने मॉइस्ट बने हैं ये। ये देखिए। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।